ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। अभी थोड़ी सी मैं रिवीजन आपको करवाने वाला हूँ पीछे ANN की, CNN की एंड RNN की, और फिर हम LSTM and then GRU पे Gated Recurrent Units के ऊपर हम मूव करेंगे और डिफरेंसेस देखेंगे कि कौन कौन से डिफरेंसेस जो हैं वो देखे जाते हैं। ये एक किस्म की एक गाइड है जो हम बनाने जा रहे हैं ताकि हमारे पास जो Artificial Neural Network के जिस तरीके से हम पढ़ते आए हैं वो हमारे पास की टर्म्स और उनकी हिस्ट्री के साथ साथ हमारे पास सेव रहे। इस लेक्चर के अंदर हम जो पहला तकरीबन 40 से 45 मिनट है वो इसी चीज़ पे सर्व करेंगे कि कैसे और क्या कौन कौन से फ़र्क होते हैं तीनों के अंदर और किसने कब कैसे मैथमेटिकल फार्मूला ईजाद करने के बाद ANN बनाया था, फिर CNN बनाया था, फिर आपके पास RNN आया था, देन LSTM और GRU कैसे आपके पास मार्ज़ वजूद में आए थे। सो लेट्स बिगिन। आप लोग अगर साथ में नोटबुक ओपन कर लेंगे तो that would be nice for you. Notebook आपकी अपने लिखने वाली, not about the coding ones. ठीक है जी। आ, आज का लेक्चर जो है बेसिकली ओवरव्यू से स्टार्ट करेंगे ताकि जो पिछली चीज़ें आपके माइंड में घूम रही हैं अभी तक उनको हम क्लियरली देख के लेके चलें आगे। ठीक है, सबसे पहली चीज़ है कि हमने Artificial Neural Network पढ़ा था जिसे हम Neural Network भी बोलते थे, और Neural Network की टाइप्स काफ़ी हमने देखी भी हैं, बट अगर हम ANN की बात करें, this is called Artificial Neural Network, right? ANN, Artificial Neural Network. ज़ाहिर बात है नाम आपको अभी तक याद हो गया होगा। और ANN जो है बेसिकली ये बहुत ही सिंप्लीफाइड फॉर्म है किसी भी Neural Network की, ठीक है। और ये Machine Learning के अंदर और स्टैटिस्टिक्स के अंदर बेसिकली ये फॉर्मूला जब यूज हुआ था Artificial Neural Network, उसकी बेसिस जो है वो 1940s के अंदर रखी गई थी, 1940s के अंदर, मतलब बहुत पुराना आप कह सकते हैं कि Neural Network का जो है फॉर्मूला वो ईजाद किया गया था, ठीक है। आ, जो दो मेन साइंटिस्ट थे हमारे पास, उनका मैं नाम यहाँ पे लिखता हूँ ताकि हमें थोड़ी सी हिस्ट्री भी याद हो कि किसने इस पे काम किया था। वॉरेन मैकलॉच, मैकडोनल्ड से मैकलॉच, और दूसरे हमारे पास थे वॉल्टर पिट्स। इन दो लोगों ने mathematical model of artificial neuron का जब प्रेजेंट किया था वो 1940 के अंदर था, ठीक है। लेकिन ब्रेक थ्रू कब आया? 1980 के अंदर। 1980 के अंदर हमारे पास ब्रेक थ्रू आ गया था ANN का, क्योंकि लोग इसको बहुत ज़्यादा स्टार्ट यूज़ करना स्टार्ट करने लग गए थे। रीज़न क्या थी कि आपका कंप्यूटर जो है उसमें एडवांसमेंट आनी स्टार्ट हो गई थी, बेसिक से एडवांस चीज़ों की तरफ हम मूव करना स्टार्ट कर गए थे, और लोग जो हैं इसकी बेस पे प्रेडिक्शन और डिफरेंट किस्म की बिजनेस एनालिटिक्स की तरफ डिफरेंट न्यूरल नेटवर्क बनाना स्टार्ट कर दिए थे। तो इन्होंने बहुत ही बेसिक एक न्यूरॉन का जो है वो मॉडल पेश किया था आर्टिफिशियल न्यूरॉन्स का, और जब नाइनटीन एटीज़ में लोगों ने स्टार्ट किया तो इसको मल्टी लेयर्स की तरफ लेके जाने लग गए कि ठीक है एक लेयर तो ये करती है, अगर मल्टी लेयर्स हों जैसे हमारे दिमाग में होती हैं तो how it will work then. और एक इसमें ब्रेक थ्रू इस वजह से भी आया था कि बैक प्रोपेगेशन इस जगह पे आके दरियाफ्त हुई थी, बैक प्रोपेगेशन की टेक्निक, ठीक है, कि आप एक नॉन चीज की तरफ जाएं, अगर आपको लगे कि वो नॉन और प्रेडिक्टेड दोनों में फर्क है, उससे बैक प्रोपेगेट करें चीज़ों को, दोबारा वापस आएं और वेट्स को एडजस्ट करें, फिर आगे जाएं। तो नाइनटीन एटीज़ के अंदर बैक प्रोपेगेशन जो है वो बेसिकली आपके पास आई थी, जिसकी वजह से आपका Artificial Neural नेटवर्क और भी कहते हैं कि मशहूर हो गया था, ठीक है। ज़ाहिर बात है मशहूर करने के लिए किसी चीज़ को आपके पास कोई एक्स्ट्रा एडिशन चाहिए होती है, वरना नाइनटीन फोर्टीज़ में ये बहुत मशहूर हो जाता, but at that point it was a simple neuron starting from input to output, ठीक है, लर्निंग प्रोसेस नहीं था, वो नाइनटीन एटी में हमारे पास आ गया। और उसके बाद मल्टी लेयर भी इसी वजह से बनी ना, जारी बात है पहले एक दफ़ा एक के वेट्स और बाइसेस एडजस्ट की, फिर दूसरी लेयर ऐड की उन्होंने, तीसरी लेयर ऐड की और इसमें एडवांसमेंट आती गई। नाइनटीन एटीज़ के बाद Artificial Neural नेटवर्क में रैपिडली इवॉल्व भी किया और इसी से फिर आगे दूसरे न्यूरल नेटवर्क बनने स्टार्ट हुए, ठीक है। जैसे मैं कल आपको बता रहा था, परसों भी बता रहा था कि जब हमने इमेज क्लासिफिकेशन की तो हमारे पास तब था मैट्रिक्स डिफरेंट किस्म के। जैसे हमने RNN की तरफ आए तो हम अगर RNN का डेटा Artificial Neural नेटवर्क को देते तो वो उसमें बहुत ज़्यादा न्यूरॉन्स बनाने पड़ने थे। तो ये आहिस्ता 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 अब नाइनटीन एटी से ऑनवर्ड ये इवॉल्व करने लग गया। जैसे ही हमारे पास डेटा ज़्यादा आने लग गया ये चीज़ इवॉल्व करने लग गई। और इसकी मेन वजह एक तो ये थी कि आपके पास डेटा ज़्यादा था, जो मैंने आपको पहले बता दिया, मोर डेटा, और दूसरी वजह ये थी इस चीज़ की कि आपके पास कंप्यूटेशन की पावर बहुत आने लगी थी, कंप्यूटेशन।
अगर आप गौर करें तो हिस्ट्री के अंदर आपको दिखाया जाता है कि ये जी वन जीबी की एक ड्राइव है और पंद्रह बीस लोग उठा के उसे एक कहते हैं ना फ्रिज की तरह मूव कर रहे होते हैं, बड़े वाली फ्रिज अगर देखी जाए तो, तो वो तब इतनी बड़ी ड्राइव्स होती थी क्योंकि नया नया कंप्यूटर आया था। फिर उसके बाद आहिस्ता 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 कंप्यूटेशन पावर बढ़ने की बढ़ने लग गई और साइज छोटा होने लग गया चीज़ों का और इजीली अवेलेबल होने लगी। वरना जो स्टार्ट में जब न्यूरॉन्स डेवलप किए गए थे तब सिर्फ और सिर्फ ये इंडस्ट्रियल लेवल पे या फिर ये कंट्री लेवल पे चीज़ें मौजूद हुआ करती थी। रशिया और अमेरिका का आपको पता है कि इनके स्पेस मिशंस के अंदर डिफरेंट किस्म के लॉग बुक्स के साथ तकरीबन ढेर लगे होते थे प्रोग्रामिंग कोड्स के, और प्रिंटेड फॉर्म में वो पड़े होते थे क्योंकि एनालॉग सिस्टम था ज़्यादा उस वक्त। सो, ये जैसे डिजिटलाइजेशन का दौर आना स्टार्ट हुआ है एंड then computation ज़्यादा हुई, डेटा ज़्यादा हुआ, हमारे पास इसमें एडवांसमेंट आने लगी। रीज़न क्या है? वही चीज़ है कि आप प्रेडिक्शन अच्छे तरीके से कर सकें, मतलब इनपुट आइए आपके पास, उससे आउटपुट लें आप और फिर आगे चलें। फिर हमारे पास जो बेसिक आर्किटेक्चर थी न्यूरल नेटवर्क की जो मैंने आपको बताई है, इसमें जो मखसूस टर्म्स हैं वो इनपुट लेयर है, आपको पता है ये अब बार बार हमने देखी है। फिर हमारे पास हिडन लेयर्स हैं एंड then हमारे पास आउटपुट लेयर है, ठीक है। ये लेयर्स काफ़ी हो सकती हैं, एस की फॉर्म में अगर मैं हिडन लेयर्स को लिखूं तो ये गलत नहीं होगा। तो ये बेसिक आर्किटेक्चर से आगे सारी डेवलपमेंट हुई। अब जितने भी आप न्यूरल नेटवर्क बना लें, आपकी इनपुट और आउटपुट लेयर डिफरेंट ही होगी, बट हिडन लेयर्स के अंदर चेंजेस आती जाएंगी। और ऑब्वियसली आउटपुट लेयर के अंदर और इनपुट लेयर के न्यूरॉन्स में तब चेंज आएगी जब आपको डेटा आपका डिफरेंट मिलेगा, ठीक है। मतलब ये कि उसके पास डेटा के पास डिफरेंट किस्म के न्यूरॉन्स तब आएंगे। फॉर एग्जांपल इनपुट की शेप अगर नाइन है तो हमने nine initial neuron input layer में रखने हैं। आउटपुट लेयर अगर हमें बाइनरी क्लासीफाई करना है तो एक, अदरवाइज मल्टीपल क्लासिफिकेशन में ज़्यादा होंगे। सो, ये चीज़ें बड़ी मैटर करती थी, लेकिन इसके कुछ फ़ायदे और नुकसान थे, जैसे मैंने आपको पहले बताए ANN के। सबसे बड़ा इसका फ़ायदा ये था, अगर प्रोज के ऊपर देखा जाए, प्रोज में सबसे पहले ये चीज़ थी कि ये कम्प्लेक्स नॉन लीनियर इंटरेक्शंस को कैप्चर करता था न्यूरल नेटवर्क। मतलब ये कि नॉन लीनियर इंटरेक्शंस जो हैं डिफरेंट डेटा सेट के अंदर चीज़ों के, उनको कैप्चर करता था न्यूरल नेटवर्क। जाहिर बात है जितनी हिडन लेयर्स हैं आप उसको नॉन लीनियरिटी को डिफरेंट एक्टिवेशन फंक्शंस के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद वेट्स और सम और बाइसेस को मद्देनजर रखते हुए नॉन लीनियर एक्शन को ज़्यादा अच्छे तरीके से कैप्चर कर सकते थे। और यही वजह थी कि इसमें आप जब नॉन लीनियर को एक्टिव कर रहे हैं, नॉन लीनियर फंक्शन को देख रहे हैं which is near to reality, तो आपके पास जो रिजल्ट्स हैं वो रियल लाइफ के करीब करीब आ रहे थे।
एज कंपेयर टू दीज जो हमारे ट्रेडिशनल एल्गोरिथम है, जितने भी हमने पढ़े, लीनियर रिग्रेशन हो गया, नाइव बेस हो गया, फॉरेस्ट क्लासिफायर, इस तरह के जितने भी हैं, वो लीनियर ट्रेंड में ज़्यादातर आपको रिजल्ट देते थे, ठीक है। नॉन लीनियर को कैप्चर करना बहुत मुश्किल हो जाता था। They can also capture non linearity, लेकिन न्यूरल नेटवर्क के पास ज़रा ज़्यादा पावर और ज़्यादा कंप्यूटेशन की जो सलाहियत थी, मैथमेटिकली ये अच्छा परफॉर्म करते थे। दूसरा जो स्टार्ट में मैंने आपको Machine Learning और Deep Learning में फ़र्क बताया था, दैट वाज एडेप्टेबिलिटी। अडेप्टेबिलिटी, तो इसके अंदर अडेप्टेबिलिटी अच्छी थी। अडेप्टेबिलिटी से मुराद ये है कि ये अपने वेट्स और बाइसेस को लॉस की बेस पे रिकैलकुलेट करने की सलाहियत रखता है ANN, ठीक है, as compare to traditional algorithm. उससे क्या होता था, आपके पास अगर कंप्यूटेशन ज्यादा है, जितनी ज्यादा गुड़ उतना ज्यादा ये मीठा हो जाता था। मतलब जितना आप कंप्यूटेशन लगाते थे, जितने ईपॉक ज्यादा रन करते थे, उतना ज्यादा अच्छा चलता है। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि अगर एक ईपॉक से आपकी एक्यूरेसी पॉइंट सेवन नाइन है, दस पे यही एक्यूरेसी पॉइंट एट नाइन हो रही है, तो दिस मैटर्स अ लॉट। हाँ, अगर दस से पचास पे जाने के लिए आपकी ये एक्यूरेसी पॉइंट नाइन जीरो हो रही है, ये वाला जो गैप है डजेंट मैटर, लेकिन जो हमारे पास यहाँ से एक से दस तक है ये मैटर करता है, और इस चीज को हम अडेप्टेबिलिटी बोल रहे हैं, ठीक है। इसकी कंप्यूटेशन की पावर की बेस पे ये जो, अ, बीच में, अ, वेट्स एंड बाइसेस वगैरह को चेक करता था, ठीक है। एंड देन अगली इसकी जो इंपॉर्टेंट प्रो है जो अभी तक, अ, न्यूरल नेटवर्क का गिना जाता है, that is called parallel computation. इससे क्या होता है कि आप बड़े डायमेंशन के डेटा को पैरेलल कंप्यूटेशन पे चला सकते हैं न्यूरल नेटवर्क के अंदर। फॉर एग्जांपल ये एक कोर का सिस्टम है, ये दूसरी कोर है आपकी, ये तीसरी, चौथी, क्वाड कोर का अगर सिस्टम देखा जाए, ठीक है, तो अगर ये चार कोर हैं, आप डेटा को डिवाइड करके चार डिफरेंट प्रोसेसेस के अंदर रन कर सकते थे, पैरेलल इसे बोलते हैं। तो parallel processing always is efficient than normal processing. तो इसका मतलब ये है कि इसमें वो वाली पावर थी कि आप ज्यादा कंप्यूटेशन को यूज भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें इसे यूनिक बनाती हैं, ठीक है। अब इसमें एक और प्रो है कि ये जनरलाइज करना इजी है इसके लिए चीजों को, ये चीजों को जनरलाइज इजीली कर लेता है। Based on simple neural network अगर आप चलाएंगे ना तो वो भी जनरलाइजेशन आपको दे देगा, यानी कि optimum growth curve. Optimum curve क्या होती है, अगर आप देखें कि आपके पास ना तो अंडर फिटिंग है ना ओवर फिटिंग है, जनरल आ रही है, यानी कि अगर आप इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करें तो ना तो ये पूरी की पूरी हर पॉइंट पे फिट है और ना ही अंडर फिट है। This is showing a kind of best approximation of all points, जो ग्रेडियंट डिसेंट के थ्रू हम देखते थे। सो ये जनरलाइजेशन, ये कुछ जो pros and non linearity, adaptability, parallel computation and generalization, इस तरह के प्रोज इसको बड़ा एक अच्छा न्यूरल नेटवर्क, एक अच्छा एल्गोरिथम बना रहे थे। और नाइनटीन एटीज़ के बाद लोगों ने इसके ऊपर फोकस करना स्टार्ट किया, भाई यही दुनिया है, इस पे आगे चलते हैं। और बड़े-बड़े जायंट्स जो हैं वो उन्होंने इसको ग्रैब करना स्टार्ट किया। लेकिन इसके कुछ नुकसानात भी थे, अब उसकी तरफ चलते हैं। इसका सबसे बड़ा जो कॉन्स था ना, कॉन्स में आपको मोर डेटा चाहिए, डेटा बहुत चाहिए था और लोग डिजिटल रेवोल्यूशन की तरफ जा रहे थे, इस वजह से उनको पता था कि डेटा आगे आने वाला है। जस्ट इमेजिन कि नया नया जब मोटोरोला का मोबाइल आया था और किसी एक बंदे के साथ उसका नंबर अटैच हो रहा है, जस्ट इमेजिन उस बंदे ने जो भी कॉल्स करनी है आपको उसकी आईडी यानी कि उसके मोबाइल जहां पे रजिस्टर है वो डेटा आपको मिल रहा है। फिर वहां पे उस वक्त पीटीसीएल का दौर था, अगर आप गौर करें, पीटीसीएल का तो पता है ना, जब पाकिस्तान में लगा हुआ है हम इसको लैंडलाइन नंबर बोलते हैं, तो ये बड़ी पुरानी टेक्नोलॉजी है। जैसे ये पीटीसीएल लैंडलाइन के नंबर्स वगैरह आने लग गए, तब हर बंदे के साथ एक डेटा अटैच हो गया, कौन कैसे क्या मंगवा रहा है क्या नहीं मंगवा रहा है। फिर कोई बंदा होटलिंग में जा रहा है, वहां पे इंटरकॉम का है, वो डेटा आने लग गया। तो जब डेटा बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया, लोगों ने प्रिडिक्टेबिलिटी स्टार्ट कर दी। At that point they know कि डेटा जितना ज्यादा होगा इसकी एक्यूरेसी ज्यादा होगी। इसी वजह से नाइनटीन फोर्टीज के अंदर और नाइनटीन एटीज तक यहाँ पे जो मेजर गैप रहा है ना न्यूरल नेटवर्क को यूज ना करने को, उसकी मेन वजह यही थी जो इसके कॉन्स हैं, बेसिक कॉन्स हैं। अच्छा, अब मैं सिंपल न्यूरल नेटवर्क की बात कर रहा हूँ। अब जब मल्टी लेयर आई है तो जाहिर बात है इस वजह से इसमें रेवोल्यूशन आ गया। डेटा ज्यादा होगा तो आपके पास ऑब्वियसली कंप्यूटेशन भी ज्यादा चाहिए आपको फिर, ठीक है। कंप्यूटेशन नहीं है तो कोई बंदा काम नहीं कर सकता, इस वजह से जिसने भी इस पे काम करना था उसको कंप्यूटेशन चाहिए थी। कंप्यूटेशन जैसे ही आई लोगों ने इस पे काम करना स्टार्ट कर दिया। फिर एक और इंपॉर्टेंट चीज थी कि ट्रेन बंदा ऐसे कर सकता है स्टार्ट, और कोई नहीं चला सकता, जिसको हम ट्रेनिंग कम्प्लेक्सिटीज बोलते हैं। मतलब जिसको एक्टिवेशन फंक्शन का ही नहीं पता वो क्या कर लेगा इसके साथ। तो यूजर का नॉलेज होना बहुत जरूरी था। यही नहीं कि किसी को ट्रेडिशनल एल्गोरिथम आते हैं दैट्स इनफ, नहीं, यहाँ पे ट्वीक बहुत ज्यादा चीजें करनी पड़ती हैं। अब तो खैर टेंसर फ्लो आ गई है, ये चीजें आ गई हैं, उनसे पूछें जिन्होंने प्रोग्रामिंग के थ्रू machine learning सीखी हुई है। वो पूरे का पूरा एक फंक्शन खुद से लिखते होते थे इक्वेशंस को देख देख के, जिसको हम प्रोसेस बेस्ड मॉडलिंग भी बोलते हैं। सो अभी तो आपको पता है ना, टी एफ डॉट केरास और लेयर मंगाई और डेंस किया, दैट्स इट. उनसे जरा पूछें न्यूरॉन्स कैसे बनते हैं और इक्वेशंस कैसे बनती हैं। अगर किसी को इसका शौक हो तो एंड्रयू एनजी का पूरा कोर्स Deep Learning के ऊपर पड़ा हुआ है, जिसमें वो मैथमेटिक्स ही पढ़ाते हैं, ठीक है। देन अच्छा, ट्रेनिंग कम्प्लेक्सिटी थी, बड़ा इसका जी दौर दौरा हुआ। एक और इसका बड़ा मसला था, इसकी नेचर जो है वो ब्लैक बॉक्स की तरह थी, black box nature. Black box nature क्या होती है कि आप वेट्स और बाइसेस तो सेट करते हैं, पता नहीं चलता कि कब कहाँ कहाँ किस जगह पे कौन सा वेट क्यों इंक्रीज कर रहा है और कौन सा क्यों डिक्रीज कर रहा है।
और न्यूरल नेटवर्क की ये ब्लैक बॉक्स नेचर जो है इसका बहुत बड़ा कॉन है, और यही वजह है कि Artificial Intelligence के जो लोग हैं वो कहते हैं कि हमें नहीं पता फ्यूचर के अंदर ये सिक्योर होगी कि नहीं होगी। कुछ लोग कहते हैं भाई बहुत सिक्योर है, इसने हमारा क्या बिगाड़ लेना है, लेकिन there are many people who are actually claiming कि यार ये दुनिया पे राज कर सकती है and they can actually dominate us, dominate the human brain. Reason क्या है, जितना डेटा इसके पास होना है एक ह्यूमन के पास उतना डेटा पॉसिबिलिटी है ही नहीं कि वो स्टोर कर सके। अगर किसी को नहीं पता तो सिर्फ देखिएगा कि आप मेमोरीज कितनी स्टोर कर सकते हैं अपनी एक पूरी लाइफ के अंदर, और फिर चेक कीजिएगा कि एक सुपर कंप्यूटर कितनी स्टोर कर सकता है। सिर्फ ये कंपैरिजन देखिएगा आप करके। एक कंप्यूटर मतलब अगर छोटी एस्टिमेशन भी लेना एक बहुत टैलेंटेड इंसानों के हिसाब से मोर देन थाउजेंड पीपल का वो पूरे का पूरा जो मेमोरी है वो स्टोर कर सकता है। कैपेबिलिटी की बात कर रहा हूँ, यही नहीं कि एक बंदा सोया है और आखिरी दिन उठा है और दो मेमोरीज हैं उसकी, वो नहीं, कैपेबिलिटी की कितनी कैपेबिलिटी है। So that that was the thing. फिर जाहिर बात है अगर डेटा ज्यादा है, कंप्यूटेशन आपके पास ज्यादा है और ट्रेनिंग कंप्लेक्सिटी भी आपको आ गई है, ठीक है, तो इसका एक और मसला आता था विच इज कॉल्ड ओवरफिटिंग, जिसको हम कहते हैं कि ज्यादा ही सीख जाता था ये। तो सीखो ठीक है, डेटा के पैटर्न सीखो, ये ज्यादा ही सीख जाता है। तो इस वजह से लोगों ने इसमें चेंजेस करना स्टार्ट किया, ठीक है। अब यही वजह है कि जैसे ही ओवरफिटिंग की बात आती है यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म की टर्मिनोलॉजी स्टार्ट आना स्टार्ट हो गई कि आपका डेटा जो है वो स्टैंडर्डाइज होना चाहिए, आपकी जो ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस है उनका एक ट्रेंड होना चाहिए, ठीक है। अगर आपकी एक्यूरेसी है, ट्रेनिंग एक्यूरेसी और वैलिडेशन एक्यूरेसी, उनका भी एक ट्रेंड होना चाहिए, और कर्व्स की बेस पे पता चलता है कि ये ओवरफिटेड है कि ओवरफिटिंग नहीं है इसकी। So those were the things. अब ठीक है, सारा कुछ हो गया, Artificial Neural Network बन गया। अब डेटा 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 सारे करते रहे। डेटा ज्यादा होना तो ठीक है, लेकिन डेटा किस तरीके से आ रहा है इस पे मैटर करता था कि ये कितना कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव है। फॉर एग्जांपल इमेज का डेटा आया, उसने वैसे ही सारे काम ही खराब कर दिए। मैट्रिक्स का डेटा जो है, जो हमने CNN के अंदर पढ़ा, ठीक है, अगर ये डेटा हम मैट्रिक्स को सीधा करके एक इमेज का डेटा दें तो वो तकरीबन आप अगर उसके पिक्सल्स को काउंट करें तो वो मिलियंस में चला जाता है, सिंपली एक एक टेन एटी वाली इमेजेस का डेटा। तो अगर एक इमेज को हम एनालाइज कर रहे हैं और वो मिलियंस में जा रही है तो Artificial Neural Network तो उसको बिल्कुल भी नहीं कर सकता। अगर पच्चीस इमेज, चलो मैं सत्तर हजार इमेजेस की बात करता हूँ, तो बस फिर बैठे रहेंगे सारी जिंदगी, ठीक है। तो because of that reason people actually found another algorithm which is called CNN, ठीक है। और ये यूजुअली लोग इस पे CNN पे कहते हैं कि ये जी नाइनटीन एटीज़ के बाद कहीं बना है। ये ट्रैक बैक तो करते हैं कि नाइनटीन एटीज़ के बाद बना है, लेकिन कोई फाइनल डेट इसकी नहीं मिलती कि CNN कब बना है और किस तरीके से बना है, ठीक है। अब इसको हम इस वजह से नाइनटीन एटीज़ के बाद कहते हैं क्योंकि काफ़ी लोग इसका क्लेम लेते हैं। हो सकता है हिस्ट्री जो है जितनी मैंने पढ़ी है उस हिसाब से मुझे फाइनल डेट ना पता हो, लेकिन अगर आपको पता हो कि CNN कब मार्ज़ वजूद में और किसने किया, that would be very nice. अब बहरहाल एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म है कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में इसमें ब्रेक थ्रू आया था, डेवलप ये हो गया। अगर चलो नाइनटीन एटी के अंदर मैट्रिक्स को देखने के बाद इसका डॉट प्रोडक्ट की बेस पे इसको बनाया गया, चलो अगर ये हमारे पास डॉट प्रोडक्ट्स की बेस पे मार्ज़ वजूद में आ गया जी नाइनटीन एटीज़ के बाद, ठीक है, दैट्स फाइन। लेकिन जो ब्रेक थ्रू आया था CNN के अंदर वो नाइनटीन नाइन्टीज़ में आया था, जब एक बंदा था जिसके स्पेलिंग मैं यहाँ पे लिखता हूँ फिर इसको प्रोनाउंस करते हैं, यान लीसुन, ठीक है, इसने लिनेट फाइव आर्किटेक्चर को बताया था। इस आर्किटेक्चर के बाद CNN के अंदर रेवोल्यूशन आना स्टार्ट हो गया, यानी कि इमेज क्लासिफिकेशन लोगों ने पढ़नी स्टार्ट कर दी कि किस तरीके से हम किसी चीज़ को मैथमेटिकली और कैलकुलेटेड वे के अंदर प्रिडिक्ट कर सकते हैं बेस्ड ऑन द पिक्सल्स, ठीक है। अगर ये लिनेट फाइव आर्किटेक्चर पढ़ेंगे तो इसकी बेस जो है वो CNN के साथ मिलती है। जैसे आप एक पिक्सल को देखते हैं, तस्वीरों को देखते हैं, grey scale, black and white को देखते हैं, कितनी लेयर्स होती हैं, उसके साथ ये वाली चीज़ मैच करती है, ठीक है। और इस लिनेट फाइव आर्किटेक्चर की वजह से लोगों ने पहले हैंड रिटन डिजिट्स को आइडेंटिफाई करना स्टार्ट किया था। वही चीज़ जो ट्वेंटी एट बाय ट्वेंटी के पिक्सल हों तो इसके अंदर कैसे वो एक स्पेसिफिक पिक्सल लाइट अप होता है, ठीक है। जैसे उन्होंने इसको करना स्टार्ट किया, फिर इसका आर्किटेक्चर बना। अब इसके जो मेन पार्ट हैं, आपको भी पता है कि आपका इसका बेसिक आर्किटेक्चर जो है CNN का, इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें इन्वॉल्व हैं जी। इनपुट है, फिर आपके पास हिडन लेयर्स हैं, हिडन में देखते हैं कौन-कौन सी हैं, और फिर आपके पास आउटपुट है। आप में से कोई बताएगा कि इनपुट के बाद कौन सी चीज आती है यहाँ पे? कॉन्वोल्यूशनल लेयर्स। यहाँ पे कॉन टू डी बताया जा रहा है, थ्री डी या वन डी भी कोई चीज होती है।
जरा उस पर गौर कीजिएगा। खैर, ये कॉन्वोल्यूशनल लेयर है जो कॉन्वोल्यूशन को परफॉर्म करती थी ऑन इनपुट डेटा, यानी कि यहाँ पे जो मैट्रिक्स का डेटा है सारे का सारा एज अ फीचर इसको कन्वर्ट करती थी। And then we used pooling layer, ठीक है। ये पूलिंग लेयर्स क्या करती थी आपको पता है, इसके अंदर डिफरेंट किस्म की हमने की टर्म्स यूज की थी जो यूटिलाइज करने के बाद हमारे पास एक फुली कनेक्टेड लेयर बना के आउटपुट लेयर आ जाती थी, ठीक है, फुली कनेक्टेड लेयर, फिर इससे आउटपुट आ जाती थी हमारे पास। तो इस तरीके से हमारे पास पूलिंग लेयर थी, कॉन्वोल्यूशनल लेयर थी एंड फुली कनेक्टेड लेयर के बाद हमारे पास आउटपुट लेयर इसकी CNN की आ जाती। इसमें फीचर्स इसके जारी बात है, कॉन्स के अंदर हमें ये पता था कि हमारे पास प्रोज के अंदर ये है कि ये इमेज को क्लासीफाई करता है, पिक्सल्स के बेस पे करता है, किसी भी किसी किस्म की इमेज को ले लेता है, फिर मैट्रिक्स को यूज करते हुए कंप्यूटेशन को बहुत ही कम कर देता है। तो अगर हम प्रोज में आए तो जाहिर बात है इमेज क्लासिफिकेशन तो है ही इसके अंदर, साथ में आपकी कंप्यूटेशन बहुत कम यूज होती है कंपैरेटिवली अगर आप पुरानी दूसरी मैथमेटिकल इक्वेशन को देखें जो ANN के अंदर यूज होती है, ठीक है। And then it depends on you, आप कितना अच्छा एक्यूरेट रिजल्ट लेना चाहते हैं, you can do that as well यहाँ पे। अच्छा, पिछले से तो कंप्यूटेशन जो है आपकी कम हो रही है, मतलब ANN की निस्बत, लेकिन still it is computationally expensive. किस वजह से? जारी बात है अगर आप आरजीबी की इमेज दे देंगे और उसका साइज बड़ा होगा तो इसने बहुत ज्यादा कंप्यूटेशन लेनी है। अगर वही आप 28 बाई 28 की देंगे और इसको मल्टीप्लाइड बाय 1 कर देंगे, इसका कंप्यूटेशन का जो हमारे पास डेटा होगा वो कम होगा, रिसोर्सेज जो यूज होंगे कम होंगे। इसका मतलब ये है this is also data dependent. अब इसके अंदर डेटा की टाइप चेंज हो गई है, आपकी जो पिक्चर का साइज है या इमेज साइज है वो मैटर करता है यहाँ पे, और उसके पिक्सल काउंट मैटर करता है। इसकी बेस पे आपकी कंप्यूटेशन होगी, not number of images count नहीं करते, ओनली नंबर ऑफ इमेजेस नहीं देखना आपने कि सत्तर हजार इमेजेस है मैं तो कर ही नहीं सकता, उनके साइज पे भी डिपेंड करता है। सो एट द एंड आपने टोटल पिक्सल्स निकालने होते हैं कि टोटल पिक्सल्स कितने हैं, ठीक है। जैसे अट्ठाईस बाई अट्ठाईस ज़रब एक, इसके कितने बनेंगे, सेवन इंटू फोर समथिंग, ठीक है। और ये अगर सत्तर हजार है उसको सत्तर हजार से मल्टीप्लाई करके आपके पास टोटल पिक्सल्स आ जाएंगे, टोटल फीचर्स जिसे हम बोलते हैं, क्योंकि pixels are counted as features. और अगर यही हम ten eighty by nineteen twenty multiplied by three करें तो just count it, it would be more than many images of the first dimension. तो इस वजह से हमने इसको बोला था कि ये डेटा पे डिपेंडेंट है, लेकिन डेटा हमारे पास जो है वो इमेजेस का आ जाता है।
इसमें फिर हमने स्ट्राइड देखी थी, पैडिंग देखी थी, हमारे पास एक्टिवेशन फीचर मैप जिसे हम बनाते हैं वो कैसे बना था वो देखा था, एंड एट द एंड हमने ये देखा था कि ट्रांसफर कैसे करता है ये अपना एक कॉन्वोल्यूशन लेयर इस तरीके से बनती है, फिर ये आते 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 आपको सिंगल फ्लैटन लेयर के अंदर डेटा पूरे का पूरा तस्वीरों का कन्वर्ट हो जाता है, and then you can classify those images using different activation function. तो CNN को हमने इसलिए यूज किया था। अब ये तो हो गया था CNN का काम। फिर RNN हमारे पास कब आया और RNN ने क्या काम किया, जिसको हम Recurrent Neural Network बोलते हैं, जो पिछले बड़े दिनों से हम पढ़ भी रहे हैं। बिल्कुल आप रिसाइज कर सकते हैं इमेजेस खुद से भी, यही तो वजह है ना, अगर आपके पास डेटा इस फॉर्म में है आप उसको रिसाइज कर सकते हैं। और बाकायदा अगर आप देखें, कल माजिद भाई ने रिसाइज की हुई थी इमेजेस, उन्होंने एक फंक्शन लगाया था टेंसरफ्लो का और उसी के अंदर उन्होंने रिसाइज किया होता। So you can do that. अब हमारे पास RNN का फंक्शन, RNN क्यों यूज होता है Recurrent Neural Network? ये आपके पास टाइम सीरीज के लिए या सिक्वेंशियल डेटा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सीक्वेंशियल डेटा, इसके लिए यूज होता है। वो सीक्वेंस का डेटा कौन कौन सा है, एनएलपी का भी हो सकता है, ठीक है, आपका टाइम डिपेंडेंट डेटा भी हो सकता है, टाइम सीरीज का डेटा, और इस तरह का डेटा जिसके अंदर सीक्वेंस ऑफ नंबर्स या अरेज मौजूद हो। सीक्वेंस का मतलब क्या है कि एक चीज एक मैनर में चल रही हो आगे, ठीक है, जिसके ऊपर टाइम हमारे पास लगता है। अच्छा, अगर इसकी डेट देखी जाए तो ये भी यही कहते हैं कि आपके पास नाइनटीन एटीज के बाद ही इसकी चेंजेस आई, मतलब टच बैक तब करता है। और बड़े लोग इन हिस्ट्री का अपने सर सेहरा लेते हैं और लोग सारी बात है यहाँ पे इब्ने सीना को इब्न चीना करके भी बना दिया जाता है। सो पीपल नो कि अगर नाम हमारा चलेगा, हमारे कंट्री का चलेगा, तो इट वर्क्स वेल। तो ये आपने देखना है अब कि नाइनटीन एटीज़ के बाद कब ये मार्ज वजूद में आया था RNN का एल्गोरिथम। मैं वो नहीं बता रहा, रीजन ये है कि समथिंग यू शुड डू, इसको भी और बाकी दोनों को भी। बाय द वे नाइनटीन नाइंटीज़ में, यानी कि नाइन्टीज़ के अंदर, हम में से काफ़ी लोग उस वक्त उनकी डेट ऑफ बर्थ भी है अगर आप गौर करें तो नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद वाले लोग हैं, हम यहाँ पे कुछ पहले वाले भी हैं, so no offence for that, I am just saying nineteen nineties इसके अंदर LSTM का आर्किटेक्चर आया था जो हमने कल देखा था, ठीक है। LSTM का architecture long short term memory जो है ये प्रपोज किया दे, दे, गया था। क्यों? क्योंकि RNN के अंदर हमारे पास वैनिशिंग या एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट का प्रॉब्लम था, एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट इन इसका इशू था, इस वजह से LSTM हमें परफॉर्म करने गया था। अब LSTM की बेस पे अगर देखा जाए तो हमने कल देखा था कि ये Long Short-Term Memory को प्रिजर्व रखता है अपने पास।
ठीक है, और ये टाइप भी RNN की ही है, ठीक है। RNN की आगे एक टाइप है जहां पे मैं आपको लेके आ रहा हूं, उस बात को समझिएगा। इसकी बेसिक आर्किटेक्चर में कौन-कौन सी चीजें हैं जनाब? RNN की आर्किटेक्चर के अंदर आपके पास एक इनपुट लेयर है, ठीक है, फिर इस इनपुट को आप एक न्यूरल नेटवर्क को देते हैं जो कह सकते हैं कि आपकी हिडन लेयर है, और इसके ऊपर आपको एक हिडन स्टेट मिलती है, हिडन स्टेट, ठीक है, और वो बार बार इसी पे परफॉर्म करती है। एट द एंड फिर आपके पास यहीं से आगे आउटपुट आ जाती है। सो आपकी एक लेयर के अंदर बार बार परफॉर्मेंसेज होती हैं, आप वो एक लेयर को चेंज करके दो में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तीन में भी कर सकते हैं, अप टू यू, जितनी भी यूज करें, लेकिन हर एक वर्ड यानी कि सीक्वेंस बारी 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 पूरे वर्ड्स की चलती है, जैसे हम कल देख रहे थे। एग्जाम्पल मैंने कल दी थी, the cat sat on a mat, तो पहले यहाँ पे द जाएगा as an input, hidden state उसकी आएगी, फिर कैट जाएगा, फिर सैट, फिर ऑन, फिर ए, फिर मैट। तो अगर तो इसकी आउटपुट फौरन फौरन बनती गई तो दैट्स फाइन, अगर पहले सारी इनपुट हुई बाद में आउटपुट हुई तो इनकोडर और डिकोडिंग का वहां पे कॉन्सेप्ट आएगा जो मैंने दो दिन पहले आपको बताया था, एंड फिर हमारे पास बाकी जो है वो एग्जाम्पल चलती हैं। अब इसकी कुछ टाइप हैं RNN की, पहले वो देखते हैं फिर LSTM की तरफ जाते हैं। मैंने आपको बताया था एक टाइप थी मैनी टू मैनी, ठीक है। मैनी टू मैनी का मतलब ये है कि जब मैं यहाँ पे the cat sat on a mat बताता हूँ, द की हमारे पास वाई हैट और इसकी हिडन स्टेट उसी वक्त हमारे पास प्रिंट आउट हो जाए, यानी कि फौरन ही आउटपुट आ जाए, फिर कैट की फौरन ही आउटपुट आ जाए, सैट की फौरन आउटपुट आ जाए। So this will be many to many, क्योंकि मैनी इनपुट्स हैं और मैनी हमारे पास आउटपुट्स हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक सिंपल एग्जांपल है मैनी टू मैनी की। अगर मैं इसको वन टू मैनी करूं तो हमारे पास इसकी बड़ी बेसिक एग्जांपल मैंने आपको म्यूजिक की दी थी। RNN जो है वो म्यूजिक के ऊपर भी काम करते हैं। आपने देखा होगा कि कीबोर्ड के अंदर वो एक की प्रेस की जाती है, उस की से पैटर्न लिया जाता है एंड then उसके बाद उसकी मल्टीपल आउटपुट्स आप प्रिंट कर सकते हैं हिडन लेयर के बाद। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इस की को ड्रम बीट में करना है आप ड्रम कर लें, पियानो की पियानो, पियानो की में करना है तो पियानो कर लेंगे, अगर आपने गिटार के अंदर करना है तो इसको गिटार में कर सकते हैं आउटपुट को। इनपुट वही है। और ये म्यूजिक के अंदर अगर आपने म्यूजिक एलम का मॉडल नहीं पढ़ा तो उसको जरूर देखिएगा। और एक और मॉडल आजकल बड़ा काबिल तारीफ चल रहा है, रिफ्यूजन। डिफ्यूजन का तो मैंने आपको बताया था, रिफ्यूजन के नाम से एक मॉडल है, ऐप भी है ऑनलाइन, प्रॉम्प्ट बेस्ड म्यूजिक बना सकते हैं आप, प्रॉम्प्ट बेस्ड।
सो रिफ्यूजन एक मॉडल है, उसको देखिएगा। अब दूसरा ओपन AI का ज्यूक बॉक्स है, ओपन AI ज्यूक बॉक्स। ये फ्रीली अवेलेबल मॉडल्स हैं जो आप अपने सिस्टम में करके फ्री में म्यूजिक डेवलप कर सकते हैं। And this is one of the examples. आप यहाँ से अपने पास, आपके पास कोई इनपुट होती है, एक बटन प्रेस करते हैं, उसकी कोई भी आउटपुट ले लेते हैं। This is one to many की एग्जाम्पल। फिर हमारे पास जो ट्रांसलेशन की थी एग्जाम्पल, जो मैंने आपको इस तरीके से इनकोडर बॉक्स बना के दिखाया था, और यहाँ पे हम इसको जाके डी कोड कर रहे थे, यानी कि हम यहाँ पे the cat sat on a mat इसकी सारी इनपुट लेते थे, फिर यहाँ पे हम उसको आउटपुट में कन्वर्ट कर रहे थे, ठीक है। तो ये भी मैनी टू मैनी की एग्जाम्पल है, यानी कि आप मैनी को ही कन्वर्ट कर रहे हैं मैनी के अंदर, यानी कि सारे के सारे इनपुट को लेके सारे के सारे ट्रांसलेशन में कर रहे हैं। जैसे the cat sat on a mat, इसको urdu में अगर हम करेंगे बिल्ली मैट के ऊपर बैठ गई, ठीक है, तो हम ये तो नहीं करेंगे बिल्ली और आगे आगे इशारा कर दो, ऐसे तो नहीं ना होता, मैनी टू मैनी होगा ना। अगर आपने बिल्ली बताई है तो पूरा सेंटेंस आपने कवर करना है। सो ये तीसरी एग्जांपल थी LSTM के अंदर। अच्छा, इसका फिर RNN का या LSTM का अगर हम दोनों के एडवांटेजेस देखें, प्रोज इसके देखें, प्रोज में ये सीक्वेंस के डेटा को मैनेज कर लेता है। और पहले हम कहते थे कि डेटा नहीं है, आप जरा थ्योरी को समझिएगा, डेटा नहीं था तो न्यूरल नेटवर्क यूज ही नहीं हुआ, ठीक है, 1940 से 1980 तक लोगों ने इसको पढ़ा ही नहीं। जैसे बैक प्रोपेगेशन आई, डेटा भी बढ़ने लग गया, लोग कहते हैं कि डेटा बहुत आ गया, ये डेटा की बहारें लग गई। जैसे एक आम डेटा को पढ़ने लगे, उनको पता चला ये तो अब इमेजेस का नॉन स्ट्रक्चर डेटा भी आना स्टार्ट आ गया। फौरन से आपके पास क्या आ गया, CNN. क्यों? क्योंकि वो मैट्रिक्स की फॉर्म में डेटा दे रहा था। CNN आया तो आपने देखा कि यार कुछ डेटा ऐसा है जिसके साथ आपके पैटर्न चल रहे हैं, वो पैटर्न देखने लग गए तो आपने कहा नहीं यार इसके लिए तो हमें एक सेपरेट न्यूरल नेटवर्क डिजाइन करना है, and then they develop RNN। 1980 से लेके 2000 के दरमियान दरमियान ये काम हुए सारे, ठीक है। अपडेट्स आपने खुद से फाइंड आउट भी करनी है पेपर्स के थ्रू, मैं भी आपको भेज दूंगा। अब जैसे ये पैटर्न आया, फिर हर एक पैटर्न की एक प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो गई। फॉर एग्जांपल यहाँ पे RNN की प्रॉब्लम वेनिशिंग ग्रेडियंट थी, LSTM आया, इसका और भी यूज बढ़ गया। और जैसे हमारे पास सीक्वेंस का डेटा आने लग गया, आप जरा गौर कीजिएगा, टाइम ट्रेवलिंग के बारे में आपने बड़ा सुना होगा, टाइम ट्रेवलिंग आपने बहुत सुना हुआ है। अब किस बेस पे टाइम ट्रेवल कर सकते हैं आपको पता है? कोई ऐसी बेस है जिसकी वजह से हम टाइम ट्रेवल कर सकें, या हमें पता हो कि हमने टाइम ट्रेवल किया? आप बैठे हैं अभी, आपकी उम्र गुजर रही है, टाइम इस वक्त दस बज के चौबीस मिनट है पाकिस्तान में, एक घंटा पहले आप कहीं और पे होंगे तो आपने टाइम ट्रेवल ही किया है ना, एक घंटा डेढ़ घंटा, ठीक है। तो इसका मतलब है हमें जब टाइम सीरीज का या सीक्वेंशियल कोई भी डेटा मिलता है, we can travel back and forth into the data. यही वजह है कि जब हमारे पास सीक्वेंशियल डेटा आना स्टार्ट हुआ, खासतौर पे टाइम स्टैम्प्स के साथ, तो डेटा साइंटिस्ट उस वक्त जो मैथमेटिशियंस कहलाते थे या स्टैटिस्टिशियंस कहलाते थे, उन्होंने फिर बाकायदा काफ़ी लोगों के जो साइंस कम्युनिकेशन के मुकाले भी हैं, अगर आप वो पढ़ें, वो बताते हैं कि the time travel is possible when you know how to deal with time series data. जैसे कल हमारा एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट प्रेजेंट हुआ था यहाँ पे टाइम सीरीज का, अगर हमें पता ही ना हो पीछे हमने क्या किया तो टाइम ट्रेवल पॉसिबल हो सकता है। चलिए एक मिसाल देता हूँ। अब AI दौर कहाँ पे है, चैट जीपीटी आया, अल्लाह करे आप कहीं ख्वाब में या किसी तरीके से टाइम ट्रेवल करते हैं, वहां पे भी चैट जीपीटी फिर रहा हो, आपने कहना यार ये टाइम ट्रेवल तो नहीं है, क्योंकि प्रिडिक्शन ये कहती है कि हमने हवा में गाड़ियां उड़ानी है, गाड़ियां कौन सी, टैक्सीज जो हैं हवा में उड़ानी है, ड्रोन्स उड़ने हैं, फिर सारा कुछ आपकी रिस्ट के ऊपर चल रहा होगा, फोन की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं जब एक सौ साल पीछे या दस साल पीछे था तब विजन प्रो आया था, यहाँ पे किसी ने पहनना ही नहीं हुआ। समझ रहे हैं ना? तो कुछ प्रिडिक्शंस हैं हमारी, there are many things which are predicted based on the time. और ये टाइम कैसे चल रहा है, मैंने अभी आपको बताया उन्नीस सौ चालीस में बना न्यूरल नेटवर्क या आर्टिफिशियल न्यूरॉन कह लें इसे, उन्नीस सौ चालीस में बना आर्टिफिशियल न्यूरॉन। ऑब्वियसली उन्नीस सौ चालीस से लेकर दो हज़ार तेईस तक अगर हम एनालिसिस करें कि कब क्या क्या हुआ और कौन कौन सा न्यूरल नेटवर्क बना और क्या क्या हमने किया, डेटा कितना आया, सब कुछ अगर हम करें, so we can travel back and forth from nineteen forty until now, ठीक है। अब आप जस्ट इमेजिन करें कि सुपर कंप्यूटर्स आ रहे हैं, क्वांटम कंप्यूटिंग आ रही है, ग्राफीन पे बहुत ज़्यादा आपकी रिसर्च हो रही है कि ग्राफीन जो है वो आपकी बॉडी से एनर्जी लेके डिफरेंट किस्म की बैटरीज को चार्ज करेगी। And there are many many people out there जो फाइव जी से भी ऊपर की सोच रहे हैं, ठीक है। और चाइना अपना सूरज बनाने को फिर रहा है, चांद बनाने को फिर रहा है, समझ रहे हैं बात की। तो अगर आप ये अपने माइंड में ये सारी चीजें रखें, अपने माइंड में आप रखें, अगर आप सौ साल बाद आए और ऐसा कुछ भी ना हुआ हो तो आप कहेंगे ये टाइम ट्रेवल है? नहीं कहेंगे। इसी वजह से साइंटिस्ट ये कहते हैं, खासतौर पे मैथमेटिशियंस, अगर आप उनकी बायोग्राफीज पढ़ें, उनका ये कहना है कि नेचर की जुबान जो है वो है मैथमेटिक्स, नेचर की जो लैंग्वेज है। और इसी वजह से कहते हैं अगर आप मैथमेटिक्स अच्छी करें तो जिसमें ट्रिग्नोमेट्री, लीनियर अलजेब्रा और बाकी चीजें आती हैं, वही आपकी Data Science, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं एक ट्रेंड टाइम सीरीज का बनाऊं, जो हम आगे टॉपिक पढ़ने भी वाले हैं, मैं इस वजह से इस पर ज्यादा फोकस कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास पिछला तीस साल का डेटा हो तो आप कम से कम अगला तो प्रिडिक्ट कर सकते हैं ना, कोई डेढ़ दो साल तो प्रिडिक्ट कर ही सकते हैं ना, डेढ़ दो साल प्रिडिक्ट कर ही सकते हैं, चलो दो साल नहीं तीन साल कर सकते हैं। जस्ट इमेजिन आठ से सौ साल बाद ये सौ साल का डेटा भी तो बीच में ऐड होना है।
So what else can we learn from these things? तो जो अब हम सोच रहे हैं, हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं, जैसे 2050 का बोला गया कि 9 बिलियन दुनिया की पॉपुलेशन हो जानी है, 9 बिलियन 2050 के अंदर, ये हमारी प्रेडिक्शन है, लेकिन हो सकता है उससे ऊपर नीचे हो। अब आप 2050 में पहुंच गए हैं, अल्लाह करे हम में से काफी पहुंचे, 9 बिलियन ना हुई हो तो जाहिर बात है आपने देखना ही है ना कि यार हमने जो प्रेडिक्ट किया था पॉपुलेशन तो बढ़ती जा रही थी, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ थी, ये यहाँ पे डिक्लाइन क्यों आया, ये इस तरीके से फिर बढ़ी है। तो हम जैसा बंदा कह सकता है कि भाई ये इस वजह से आया था, समझ गए ना, को थोड़ा बहुत अंदाजा हुआ। तो इस वजह से क्लैमिटीज और बाकी चीजें भी मैटर करती हैं, ठीक है। तो ये जो ट्रेंड को हम तोड़ते हैं और जो जोड़ते हैं, ये टाइम सीरीज के अंदर बड़ी चीजें ये मैटर करती हैं। एक पूरा ग्रोथ पैरामीटर चल रहा है और यहाँ पे आके आपको पता ही है काफी अमवात हुई थी, इतनी भी नहीं डाउन ग्रोथ हुई कर्व की, लेकिन still it was more than आपकी जो नॉर्मल ग्रोथ थी। इसको हम कोविड नाइनटीन के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, अगर किसी को नहीं पता तो। So this is how you measure different patterns. अब जैसे ही ये 2019 का डेटा आया ना, तो अब लोगों ने और प्रेडिक्शन में इसकी इनपुट वैल्यू ऐड करना स्टार्ट कर दी कि 19 में ये हुआ है, अगर कोई और पेंडेमिक आती है तो कितनी होगी पॉपुलेशन। समझ रहे हैं बात को? और फिर दूसरे ट्रेंड देखे जाते हैं कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर लोग to be very frank population को बढ़ाने के लिए शादियां कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या वो चाहते हैं या नहीं चाह रहे। जैसे चाइना में रूल आ गया कि दो बच्चों से ज़्यादा नहीं कर सकते, और फिर middle countries, middle third world countries में क्या रूल है। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं और इसी वजह से जब हम कंप्लेक्सिटी की तरफ जाते हैं, there are lot of things we need to consider. तो सीक्वेंशियल डेटा के लिए हम RNN भी यूज कर सकते हैं जिसमें टाइम स्टैम्प भी है और आपका सीक्वेंस का डेटा भी है। हम LSTM भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और सीक्वेंशियल डेटा के लिए एक और मॉडल है जो टाइम सीरीज के लिए यूज होता है, जिसे हम अरीमा मॉडल बोलते हैं। अगर किसी को नहीं पता तो इसे चेक जरूर करें, आपको पता चल जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक बात और मैं बता देता हूं कि दो कंट्रीज ऐसे हैं जो तकरीबन एक मेजर दुनिया की पॉपुलेशन का हिस्सा रखते हैं, ठीक है। और अभी इमरान भाई बता रहे हैं कि इंडिया ने चाइना को क्रॉस कर दिया पॉपुलेशन में, ठीक है। So there are many many factors out there. हम देखेंगे कि किस तरीके से इसको लेके चलना है और कौन कौन से हमारे पास कंप्यूटेशनल और बाकी चीज़ें मैटर करती हैं। आपने कल प्रेजेंटेशन सुनी है, हमने एनएलपी की बात कर रही है। एनएलपी इजी है, आपको मैंने बता दिया जो टर्म्स उसमें यूज होती हैं, मॉडल कैसे ट्रेन होता है, दैट्स अनदर स्टोरी। आपके पास डेटा जितना होगा पैटर्न आपने सीखने और आपके पास मॉडल डेवलप हो जाएगा। टाइम सीरीज के अंदर आपके पास ट्रेंड लाइन में डेटा शो होता है, इस तरीके से ट्रेंड्स होते हैं, ठीक है, इसको ट्रेंड लाइन बोलते हैं। और अक्सर औकात आपका टाइम सीरीज का एनालिसिस जैसा भी है ना, the you you can make only these kind of plots. उसकी रीजन क्या है, आपने हर पॉइंट को शो करना है, हर डेट को शो करना है, और इंटरपोलेशन और इस तरह की कई की टर्म्स है जो आज हम देखने भी वाले हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ तक जितनी भी एडवांसमेंट हुई है न्यूरल नेटवर्क के अंदर, दुनिया इससे कहीं आगे अभी, क्योंकि हमारे पास ऑटो इनकोडर्स बड़े हुए हैं, ट्रांसफॉर्मर्स हैं, and there are many many other algorithm जो इंशाल्लाह हम देखने वाले हैं। तो ये सारी हिस्ट्री के अंदर जो चीज़ मैटर करती है वो यही चीज़ मैटर करती है कि आपकी जब भी कोई चेंजेस आती हैं वो हिडन लेयर्स के अंदर आ रही होती हैं। अगर आप न्यूरल नेटवर्क की बात कर रहे हैं, डेटा की स्ट्रक्चर कैसी है उसकी बेस पे आप चूज करते हैं न्यूरल नेटवर्क, ठीक है। जो मेजर की टर्म्स है हमारी, फॉर एग्जांपल आपका इमेज का डेटा तो फौरन आपके माइंड में माइंड में ये नहीं आना चाहिए कि यार ANN यूज कर लो, you should use CNN. अगर आपके पास टाइम सीरीज का डेटा है तो you will use either RNN, LSTM, GRU या जो हमारे सीक्वेंशियल डेटा को डील करता है। अगर आपके पास सिंपल डेटा फ्रेम के अंदर डेटा है, फॉर एग्जांपल जैसे टिप्स का डेटा हो गया या जिसके ऊपर टाइम सीरीज का कोई डेटा नहीं है और सिंपल वो है हमारे पास एक कॉलम्स और रोज के अंदर डेटा इंस्टेंसेस का, you should go with ANN। लेकिन उसके अंदर फिर आपने चेक करना है हिडन लेयर्स कितनी रखनी और बाकी चीजें कितनी रखनी। अब अगर हम GRU की बात करें, <clears throat> GRU एक अदर वेरिएंट है आपका RNN का, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? Gated Recurrent Unit, ठीक है। ये जो हमारे पास एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट की प्रॉब्लम आ रही थी या वेनिशिंग ग्रेडियंट की आ रही थी, मतलब ये वेनिशिंग ग्रेडियंट क्या था कि वो मेमोरी स्टार्ट से ही ले रहा था, वो पिछली वाली चीजें नहीं ले रहा था ना आगे वाले से ले रहा था, ठीक है। उसको हमने एक चीज को तो रिजॉल्व कर लिया, पीछे से हम Long Short-Term Memory लेके आए LSTM के थ्रू कि एक Long Short-Term Memory आ रही है, ठीक है, और शॉर्ट टर्म तो बारी बारी आ ही नहीं है, ठीक है। तो हमने उसको कीवर्ड्स को यहाँ पे लॉन्ग टर्म में रख के वेनिशिंग ग्रेडियंट एक साइड का खत्म कर दिया। फिर GRU जो है ये बेसिक बेसिकली LSTM से भी एडवांस मॉडल है जो इस वक्त करंटली बहुत ज्यादा यूज हो रहा है। आप जरा दो मिनट लेके देख के बता सकते हैं कि GRU कब डेवलप्ड हुआ था और वजह क्या बनी थी। ऑब्वियसली ये ग्रेडियंट GRU जो है ये हमारा एक्सप्लोडिंग और दूसरे ग्रेडियंट के बेस पे बना था, but we have to think कि ये क्यों आया था मार्ज़ वजूद में।
और आप अगर गौर करेंगे ना, I am not being kind of you know selective here, मैं रेसिस्ट नहीं बोलूंगा, सिलेक्टिव नहीं बन रहा, लेकिन चाइनीज चाइनीज नाम है ज़्यादातर अगर आप गौर करें मॉडल्स के। और मैं काफ़ी मॉडल्स की बात कर रहा हूँ, सिर्फ GRU और LSTM वगैरह की नहीं। उसकी रीज़न क्या है? अगर आप अमेरिकन कल्चर को थोड़ा सा जानते हैं तो आपको पता होगा कि एशिया से कोई हो ना, ख़ास तौर पे चाइनीज़, उन वो माने जाते हैं कि मैथमेटिक्स में बहुत आगे। मैथ इसकी मेजर की है एल्गोरिथम्स को डेवलप करने की, और हम लोग मैथ में बहुत पीछे हैं। मतलब हम भी आगे हैं, लेकिन कंपैरेटिवली अगर देखा जाए चाइनीज से हम बहुत पीछे हैं। तो अगर हम मैथ को स्ट्रांग बना लेंगे ना तो ज़बरदस्त हो जाएगा। आप जस्ट इमेजिन करें, मैं उस दिन डॉट प्रोडक्ट बना रहा था, मुझे आप ऑनेस्टली बताएंगे कितने लोगों को पता था डॉट प्रोडक्ट क्या होती है मैट्रिक्स की? ये बेसिक मैथमेटिक्स। आप आप ये कहेंगे कि मैंने बायो पढ़ी है, आठवीं तक तो मैथ पढ़ा ही है ना, नहीं ना पता था ऑब्वियसली। अगर पता भी था तो इतना मतलब याद भी करने के लिए टाइम चाहिए था। यही वजह है कि जब हम किसी फील्ड में आते हैं ना तो हमें बेसिस को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। ये लोग ख़ास तौर पे मीठे लोग, इन्हें मैं बोलता हूँ, थोड़े से मीठे होते हैं, ये लड़ते नहीं हैं, बहुत कम लड़ते हैं। मैं इनके साथ रह के भी आया हूँ ताइवान के अंदर, ये लोग बहुत मीठे होते हैं। मीठे से मुराद के कुछ नहीं कहते किसी को, तो बोलते भी बड़े अच्छे हैं और ये अपना काम पे फोकस करते हैं। मैथ पढ़ने बैठे हैं तो इनका अगर आप करिकुलम देखें ना चाइना का, ताइवान का, इन, इन साइडों का, तो मैथमेटिक्स को बहुत फोकस करते हैं। इनको इंग्लिश पे नहीं लगाते कि तुम इंग्लिश सीखनी सीखनी है, वो पता नहीं बड़े होके पता नहीं कब सीखते हैं, बट बिफोर हैंड इनको मैथमेटिक्स में ट्रेन किया जाता है और बहुत हैवी किस्म का ट्रेन किया जाता है। पाकिस्तान इंडिया में भी मैथमेटिक्स अच्छी है, इंडिया में तो बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप उनका देखें ना कि किस तरीके से वो रिजॉल्व करते हैं, ख़ासतौर पे पंजाबी में अगर किसी ने मैथ पढ़ी है ना तो लेवल है। बाय द वे मैं इस वजह से ये बता रहा हूँ कि 2014 के अंदर आ, हमारे पास GRU आया। अब आप जरा ये देखेंगे कि LSTM कब आया था, एग्जैक्ट डे LSTM।
मतलब नाइनटीन नाइन्टीज में था ना, तो मेरे पास जो आंसर आ रहे हैं वो आ रहा है जी 1997। ये कितनी देर बाद आया है? चार दस चौदह और तीन सत्रह साल बाद। सत्रह साल के अंदर ये एक नया मॉडल आया है जो LSTM से अच्छा है। मेरे दो क्वेश्चन है यहाँ पे। ऑब्वियसली मैं आज लेक्चर की डायरेक्शन थोड़ी सी डिफरेंट है, उसकी रीज़न ये है कि आपको थोड़ा सा हिस्ट्री से मुतारफ़ करवाना कि हमारे लिए गैप फाइंड करना कैसे ईजी है, ठीक है। सेवनटीन ईयर्स के अंदर कोई बंदा ही नहीं था जिसने प्रोड्यूस किया हो या कुछ किसी ने ट्राई की हो कम से कम मॉडलिंग के ऊपर। ऑब्वियसली लोग होते हैं, but it take ages to define a model. लोगों की पीएचडियाँ भी कम पड़ जाती हैं to define a model, to to make another model या आर्किटेक्चर बनाने के लिए। So it takes a lot of time and your resources, और आपका पैशन चाहिए होता है एक मॉडल बनाने में। आप खुद सोचें, जिसने एक मॉडल नया डेवलप करना है या सोचना है किसी मॉडल की तरफ, और ऑब्वियसली अल्लाह ताला दिमाग में डालता है तो ऐसी इनोवेशन आती है, अदरवाइज नहीं आती। तो ये इतना टाइम इसके लिए लगा है। और 1940 से 1980 तक, वो जारी बात है उस वक्त रिसोर्सेज की भी कमी थी, सारा कुछ था उस वक्त। 40 साल एक न्यूरल नेटवर्क के बने बनाए को यूज करने के लिए लगे, बने बनाए को। There were lot of other advancements. वजह बात की ये है कि यार अभी भी बहुत चांसेस हैं। 2014 के बाद काफ़ी ऐसे मॉडल आए हैं जो ट्रेडिशनल machine learning के अंदर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जिसके अंदर मैंने आपको ग्रेडियंट बूस्टिंग पढ़ाया, ठीक है, रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर है, ठीक हो गया। इसके बाद लाइट जीबीएम है, जीबीएम है, तो जीबीएम तो खैर यही है, लाइट जीबीएम आ गया हमारे पास, फिर अडेप्टिव बूस्टिंग है। तो ये बेसिकली ये भी अडेप्ट कर रहे हैं अपनी गलतियों से, ये जो बूस्टिंग के और बैगिंग के मेथड्स मैंने आपको बताए थे। GRU neural network के अंदर इस वजह से यूज हुआ क्योंकि इसकी जरूरत पड़ रही थी because of LSTM. LSTM जो है और GRU ये दोनों वैनिशिंग और एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट को रिजॉल्व करते हैं, ठीक है। लेकिन LSTM जो है वो एक साइड से कर रहा था, तो व्हेन, इसकी हमें GRU की जरूरत क्यों पड़ी? आपको क्या लगता है GRU की जरूरत क्यों पड़ी? जब LSTM कर रहा था तो कौन सी ऐसी मिसिंग चीज थी जो LSTM नहीं कर पा रहा था? और बड़ा अच्छा जवाब है इसका, समझने वाला, सादा सा।
चले मैं आपको बताता हूँ एक लाइन में। LSTM की सिंपल फॉर्म है, यानी कि LSTM बहुत ज्यादा मेमोरी ले रहा था पीछे कीवर्ड्स को बचा के रखने के लिए, लॉन्ग टर्म में लाने के लिए। इतना ज्यादा कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव था कि लोगों के रिसोर्सेज काफी लगते थे। इस बंदे ने जिसने GRU का मॉडल दरियाफ्त किया था, उसी ने इसको इतनी सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दिया कि सेम रिजल्ट और same long term memory dependence को कंट्रोल वे में लेके चलता था with less computational cost. Less computational cost इस पे लगती है, ठीक है। जब लेस कंप्यूटेशनल कॉस्ट लग रही है तो इसका मतलब ये है कि हर बंदा ही फिर GRU यूज करेगा, LSTM कौन करेगा? क्या ख्याल है? इस वजह से आजकल ये बहुत ज्यादा पॉपुलर एल्गोरिथम है, ग्रू जिसे बोलते हैं। और खास तौर पे जो आजकल योगा करते हैं ना यहाँ पे वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, वो ग्रू भी नहीं, इसे वो गुरु कह देते हैं। So GRU model because of the gated recurrent units, ठीक है। ये LSTM से जो कम्प्लेक्स आर्किटेक्चर था उसको सिंपल की तरफ कन्वर्ट किया मैथमेटिकल इक्वेशन की बेस पे। कौन सी इक्वेशन से वो भी हम देखेंगे, but beforehand we need to know कि ये सिंपल आर्किटेक्चर है, लेस लेस कंप्यूटेशनली जो है वो डिपेंडेंस है इसकी लेस कंप्यूटेशन के ऊपर, और लॉन्ग टर्म डिपेंडेंसी मॉडल के ऊपर ये काम करता है। अब हम यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और फिर इसके बाद GRU को हम एक्सप्लेन्ड वे में देखने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको पहले बता दूं कि आज का लेक्चर जो है वो डिफरेंट वे में इस वजह से चल रहा है ताकि आपको पिछली रिवीजन भी करवाई जाए, ताकि आपको कम से कम वो न्यूरॉन्स आपके एक्टिवेट किए जाएं कि कुछ पढ़ा है, वरना आप भूल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन जो है आपसे करना ये बता देता है कि क्या चल रहा है।